नया साल नई खुशियां लाए, लाए समय सुहाना, घर घर में खुशहाली आए, आए लबों पर मधुर तराना। नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, सबसे पहले आप सब लोगों को नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई। उम्मीद करता हूं आप सब लोग स्वस्थ होंगे और जो चीज़ें भी आपने 2021 के लिए सोची हैं वो सब चीज़ें अच्छे से हों और आप अपने लक्ष्य को हासिल करने में ज़रूर सफल हों। जैसे ही हम किसी नई चीज़ के बारे में सोचते हैं तो हमारे मन में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है, बहुत ज़्यादा इच्छाएं, जिज्ञासाएं होती हैं और यही इच्छाएं और जिज्ञासाएं हम नए साल से भी रखते हैं कि हमारा नया साल पीछे वाले साल से ज़्यादा बेहतर हो। तो आप सब लोगों के लिए बेस्ट विशेस Hindi sahitya warta परिवार की तरफ से कि आपका आने वाला साल पीछे वाले साल से ज़्यादा बेहतर हो और आप अपने लक्ष्य में ज़रूर कामयाब हों। दोस्तों, जब भी हम किसी नई चीज़ के बारे में सोचते हैं या नई दूसरी चीज़ों के बारे में करने के लिए सोचते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट भी होती है और बहुत ज़्यादा डर भी हमारे मन में लगा रहता है कि जो चीज़ मैं कर रहा हूँ वो मुझसे अच्छी होगी या नहीं होगी। और यही चीज़ आप मेरे में भी देख रहे हैं। आज मैं फर्स्ट टाइम इस तरीके से कैमरे के सामने आया हूँ और ये बहुत मुश्किल होता है बिगिनर्स के लिए कि camera फेस करना। कई बार हमारी ज़बान ही नहीं निकलती है। तो ये चीज़ें आप देख रहे होंगे कि हमारे साथ भी हो सकती हैं और बहुत ज़रूरी भी है कि अगर हम कोई नई चीज़ करते हैं, उसमें हम गलत भी हो जाते हैं तो वहीं से हम सीखते हैं, क्योंकि जब तक हम कुछ नया करने की नहीं सोचेंगे तब तक हम नया सीख भी नहीं सकते और हम गलती नहीं करते तभी हम आगे भी नहीं बढ़ते। इंसान गलतियों से ही सीखता है, ह्यूमन नेचर है तो वो गलतियों से ही सीखता है। गलतियों का इंसान को पुतला माना जाता है। तो देखिए, ये सारी चीज़ें होती रहती हैं, इनसे हमने कतराना नहीं है। आज मैं आप लोगों के सामने इसलिए आया हूँ क्योंकि मुझे आपसे एक चीज़ कहनी थी और वो चीज़ मैं आपको फेस टू फेस ही कहना चाहता था। दोस्तों, आप सब लोग पिछले पाँच महीने दस दिन से लगातार Hindi sahitya warta चैनल के साथ जुड़े हैं। उसके लिए मैं आप सब लोगों का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहता था कि जिस तरीके से आपने Hindi sahitya warta चैनल के ऊपर मेरे ऊपर भरोसा जताया और हमारे चैनल के साथ लगातार आप पिछले इतने चार पाँच महीनों से बने हुए हैं, हमारे चैनल को subscribe किया हुआ है, जब भी नोटिफिकेशन आती है आप हमारे साथ जुड़ जाते हैं। आप लोगों का मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मेरा उत्साह बढ़ाया, मेरे काम को सराहा और जहां मुझसे जो चीज़ें गलत हुई उसके ऊपर अपनी राय दी, अपनी प्रतिक्रिया दी कि वहां पर हमें और ज़्यादा सुधार करने की ज़रूरत है। भविष्य में भी मैं आपके इसी तरीके के सहयोग और आपकी दुआओं, आपके प्यार और आपके स्नेह की कामना करता हूं कि आप इसी तरीके से Hindi sahitya warta चैनल के साथ बने रहेंगे और हमें अपना प्यार यूं ही बरसाते रहेंगे। आज Hindi sahitya warta परिवार लगभग पैंतीस सौ लोगों का हो गया है और आपके चलते ही ये सब संभव हो पाया है। मैं भविष्य में उम्मीद करता हूँ कि मुझसे जितना कुछ और बेहतर चीज़ें हो सकती हैं वो करने की कोशिश करूँगा। अगर आप भी UGC NET SET JRF या फिर हिंदी से रिलेटेड दूसरी एग्ज़ाम की तैयारियाँ कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हम पूरी तैयारियां यहाँ पर अपने चैनल के माध्यम से करवाने जा रहे हैं या करवा रहे हैं पिछले चार पाँच महीनों से। आप चाहें तो अपनी तैयारियों को और मजबूत कर सकते हैं हमारे साथ, हमारे चैनल के साथ जुड़कर। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप भी हमने एक क्रिएट किया हुआ है, आप चाहें तो वहां पर क्विज दे सकते हैं। जो भी चीज़ें हम पहले यूट्यूब में पढ़ाते हैं उसके बाद हम टेलीग्राम ग्रुप में अपने जितने भी प्रश्न हैं उसमें बनने की संभावना होती है हमारे लेक्चर से, उनको हम वहां पर डिस्कस कर लेते हैं। तो ये कुछ एक चीज़ें थी दोस्तों जो मैं आपको कहना चाहता था कि आपके लिए, मेरे लिए ये बहुत खुशी की बात है कि आप सब लोगों ने इतने शिद्दत के साथ Hindi sahitya warta को प्यार दिया है। इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और एक बार फिर से आप सब लोगों को नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई। उम्मीद है आप Hindi sahitya warta चैनल के साथ जुड़े रहेंगे और 2021 में आप अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए ज़रूर आगे बढ़ेंगे और लक्ष्य हासिल करेंगे। लक्ष्य हमारा एक ही है, JRF 2021 Hindi. शुक्रिया, जय हिंद।